हेलो एवरिवन फ्रेंज वेल्कम बेक टॉप 3 वर्ल्ट गाइज आज मैं आप शेयर करने वाली हूं पुरानी बैट सिट का एक दम मस्त आमेजिंग आइडिया अक्सर क्या होता है ना पुरानी जो बैट सिट होती है वो बीच से ही थोड़ी से घल जाती है उसकी साइड एक दम मस्त आइडिया मैं आप शेयर कर रहे हैं तो देखे मैंने बैट सिट को फोल्ट करके साइड का जो अच्छा हिस्सा है वहां से दो पीस कट करें है सेम तरीके से और दो पीस भी मैं कट कर लोंगी क्योंकि हमें टूटल यहां पर चार पीस की ज़रत पड़ीगी तो यह मैंने लंबाई में एक पीस कट किया था तो इसे मैं पीच से कट करके दो हिस्सो में डिवाइड कर लोंगी अब इसका मिजरमेंट मैं आप दिखा दूँ तो यह मेरा हो रहा है 29 बाइ 20 इंच तो यहां पर मैंने अंदाजेते कट किया था मुझे बड़े दो पीस चाहि अब यहां पर देखें किया करना है किसी भी एक साइड जो लंबी वाली साइड है वहां पर आम इसे डबल फूल करके सिलाए कर लेंगे तो इसकी मजबूती बढ़ जाती है अब यहां पर देखें क्या करना है किसी भी एक साइड जो लंबी वाली साइड है वहां पर हम इसे डबल फूल करके सिलाए कर लेंगे तो यह देखें दोनों पीस में मैंने इस तारीके से सिलाए कर ली है अब आपको क्या करना है जो हमने सिलाए करी थी वो वाली साइड न तो यानि के हमें ढम स्यवार के साइट का लेता है अपर allऊ साइट पर कट लें डी तो अब सलंग दो इसाइट का लेंगे मैं लिकीन में आंसे סर्ट करका वेंदा और यहाँ पर दो नों साइट भी तडिके खेंक लिए अब इसे अम बीच से फोल्ट कर लेंगे और इसका सेंटर करने अगहें तो श्ट्र stranger हो म akhirने जो में तो यहें दोनों साइट पर कर antis की है है और कपड़े को कर के मैने स्ट्रिप इप avoir 30 इंच की है आप इससे बड़ी भी बना सकते हैं और कि भी बना सकते हैं तो मैंने 6-inch चौड़ाई का फाब्रिक लेकर इसे फोल्ड कर एक और पीस चाहिए जो मैंने इस तरीके से बड़ा सा बैट सिट से कट कर लिया और इसे मैं फोल्ड करके रखा है बीच में फोम रखा है इसका में इंजर बेंट है 20 इंच और इसे भी मैं चारो साइट से सिल लूँगी और बीच में भी सिलाया कर लूँगी अब यहां पर एक साइट मेरी बंद साइट थी मैंने फोल्ड किया था कपड़े को तो बाकी की तीन साइट पर मैं इस तरीके से डबल फोल्ड करके सिलाय कर लूँगी तो अगर आपकी यहां पर साइट बंद नहीं है तो आपको चारोल डबल फोल्ड करके सिलाय कर लेना है आप देखे तो यहां पर इस तरीके से रखेंगे जो पीछे की साइट से कट लगाए थे उसी के सेंटर में रखना है और फिर यहां पर जो हमने हैं पर इस तरीके से अटेच कर लेना है तो मैं सीधी सिलाई करके ऊपर रख कर लिया है अब इसे हम फिर से उल्टा कर लेंगे जो हमने सीधा किया था तो इससे मैं उल्टा कल लूँगे और इसके कॉर्णर को हमें इस तरीके से पकरना है देखिये एगदम ट्विश्ट करना है और फिर यहाँ पर सीधी सिलाई करनी है तो यह मैंने दोनों side पर sila कर ली है तो यह इस तरीके से हमारा ready है और जैसे हमने side में strip attach करके इसे pack किया था वैसे ही आपको यहाँ पर भी कर लेना है अब जो ready हुआ है जोला उसे हम इस तरीके से set करके रखेंगे और उपर की जो flap हमने बनाए थे उसे इस तरीके से रखना है और मैं यहाँ पर well grow का use कर रही हूँ तो मैंने 3 इंच चोड़ाई के 2 well grow लिये हैं आप चाहें तो पूरा लंबा भी ले सकते हैं तो देखें इस तरीके से मैंने यहाँ पर well grow अटेच कर लिया है और अगर आप button यूज करना चाहते हैं तो आपको इस तरीके की बड़ी-बड़ी size के आपके पास button पड़े हैं तो भूलेना है और उसे नीचे की side attach कर लेना और उपर की तरफ आपको गाज बना लेने हैं तो यह देखें without zip हमारा बहुत ही प्यार आसा organizer बनकर ready हो चुका है काफी जादा बड़ी size में बना है आप इसके अंदर डेर सारे कपड़ों को store कर सकते हैं मैंने इसके अंदर इतने जादा कपड़े store करें के मेरे पास अब store करने के लिए कुछ बचाई नहीं था मुझे लगा आप इसके अंदर मैं क्या रखों तो उपर देखें काफी सारी जगा अभी खाली भी पड़ी हुई है तो अगर आप अपनी सर्दियों के कपड़ों को या फिर बैट सीट है या और कोई भी पुराने कपड़े जिसे आप इस्तमाल नहीं करना चाहते हैं बाद में डोनेट करना चाहते हैं या फिर कुछ भी store करके रखना चाहते हैं तो यह बहुत ही अच्छा तरीका है आप इस तरीके से store करके रख सकते हैं तो पुराने बैट सीट को इस्तमाल करने का यह आइडिया आपको कैसा लगा कॉमेंट करके जरूर बताना वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना शेयर करना चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब किये बिना बिल्कुल मत जाना मिलते हैं ऐसे और यूसफूल वीडियो के साथ तब तक के लिए अपना खैल रखना खुजरैना जय भारत